नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
JSSC CGL exam 16 व 17 दिसंबर को होने वाली परीक्षा स्थगित। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने 16 एवं 17 दिसंबर को होने वाली स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 को स्थगित कर दिया है। सोमवार 11 दिसंबर को आयोग के द्वारा जारी नोटिस के अनुसार जिस एजेंसी को परीक्षा आयोजित करने की ज़िम्मेदारी दी गई थी, उसने असमर्थता ज़ाहिर की है, जिस वजह से अगले आदेश तक के लिए यह परीक्षा स्थगित करने का निर्णय लिया गया। बता दें, यह पहला मौका नहीं है जब सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा की तिथि में बदलाव हुआ है। इससे पहले आयोग के द्वारा 14 अक्टूबर और 15 अक्टूबर को परीक्षा आयोजित करने की संभावना जारी की गई थी, जिसके बाद 16-17 दिसंबर निर्धारित किया गया और अब अगले आदेश तक के लिए इस परीक्षा को स्थगित कर दी गई है। जानकारी के मुताबिक नए साल में 6 या 7 जनवरी को परीक्षा आयोजित करने की तैयारी आयोग के द्वारा नए सिरे से की गई है। बता दें, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा आयोजित होने वाले स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 में करीब साढ़े छह लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। मुख्यमंत्री को ईडी ने भेजा छठा समन, 12 दिसंबर को बुलाया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी द्वारा छठी बार समन भेजा गया है। जमीन घोटाला मामले में पूछताछ के लिए उन्हें 12 दिसंबर को बुलाया गया। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी के द्वारा एक बार फिर से समन जारी किया गया है। सूत्रों की जानकारी मिली है कि ईडी ने समन जारी करते हुए 12 दिसंबर को उन्हें पूछताछ के लिए बुलाया है। यह छठी बार है जब ईडी ने सीएम को समन जारी किया है। हालाँकि पिछले एक साल में मात्र एक बार ही मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के सवालों का जवाब देने के लिए ईडी दफ्तर पहुँचे हैं। गौरतलब है कि जमीन घोटाले में पूछताछ के लिए इससे पहले 14 अगस्त को एजेंसी के दफ्तर आने के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को नोटिस भेजा गया था, लेकिन सीएम ने एक भारी भरकम पत्र लिखकर एजेंसी के दफ्तर जाने से साफ मना कर दिया था, जिसके बाद ईडी ने एक एक कर कुल पाँच बार सीएम को समन भेजा था। Jharkhand विधानसभा का शीतकालीन सत्र धीरज साहू का मुद्दा उठेगा। Jharkhand विधानसभा का शीतकालीन सत्र 15 दिसंबर से शुरू हो रहा है। सदन की कार्रवाई शांतिपूर्ण संचालित करने के लिए जहां एक तरफ तैयारी पूरी की जा रही है, वहीं दूसरी ओर विपक्ष की ओर से सत्ता पक्ष को घेरने की तैयारी की गई है। इस शीतकालीन सत्र में छह कार्य दिवस होंगे, जिसमें सरकार की ओर से कई बिल भी सदन के पटल पर लाने की तैयारी की गई है। इन सब के बीच 14 दिसंबर को विधानसभा अध्यक्ष ने शीतकालीन सत्र को लेकर हाई लेवल बैठक बुलाई है, जिसमें सदन की कार्रवाई को लेकर सत्ता पक्ष और विपक्ष के नेताओं के साथ साथ राज्य के आला अधिकारी मौजूद रहेंगे। यह पहला मौका होगा जब नेता प्रतिपक्ष भी पंचम विधानसभा के इस सत्र के बैठक में मौजूद रहेंगे।
आर पार की लड़ाई में उतरे वित्त रहित शिक्षक। टेट पास पारा शिक्षक के बाद अब राज्य के करीब पंद्रह हजार वित्त रहित शिक्षा कर्मियों ने सरकार के विरुद्ध बिगुल फूंक दिया है। अपने लंबित मांगों के समर्थन में राज्य के वित्त रहित शिक्षा कर्मियों ने Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दौरान करो या मरो संघर्ष के तहत 15 दिसंबर से आंदोलन तेज करने का निर्णय लिया है। सोमवार 11 दिसंबर को रांची में धुरवा के सर्वोदय स्कूल प्रांगण में हुई Jharkhand राज्य वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा की बैठक में यह निर्णय लिया गया। मोर्चा के अध्यक्ष सुरेंद्र झा के नेतृत्व में हुई बैठक में 15 दिसंबर को भूख हड़ताल और 18 दिसंबर को सीएम को ज्ञापन सौंपकर 19 दिसंबर को विधानसभा के समक्ष आंदोलन पर बैठने का निर्णय लिया है। वहीं 20 और 21 दिसंबर को रांची स्थित सभी विधायकों के सरकारी आवास का घेराव करने का निर्णय Jharkhand राज्य वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा ने लिया है। ईडी के छठे समन पर सीएम हाजिर नहीं होते हैं तो राज्यपाल को उठाना चाहिए कदम। बाबूलाल मरांडी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी ने छठा समन जारी किया है। उन्हें 12 दिसंबर को रांची स्थित क्षेत्रीय कार्यालय में पूछताछ के लिए बुलाया गया। ईडी ने इस बार जमीन घोटाला मामले में पूछताछ का हवाला देते हुए बुलाया है। अब सवाल है कि क्या सीएम ईडी ऑफिस जाएंगे या फिर पूर्व के पांच समन की तरह अपना जवाब भेज देंगे। इस मसले पर राजनीति गर्म आ गई है। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने दो टूक कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के इस बार बिना देर किए ईडी के सामने हाजिर होना चाहिए। अगर वह ऐसा नहीं करते हैं तो राज्यपाल को कदम उठाना चाहिए। पूरा मामला रांची के बड़गाई अंचल के आठ पॉइंट चार छह एकड़ जमीन से जुड़ा हुआ है। कब खुलेगा सीएम मामले से जुड़ा चुनाव आयोग का लिफाफा, राज्यपाल ने दिया जवाब। Jharkhand से कांग्रेस के राज्यसभा सांसद धीरज साहू एंड फैमिली के ठिकानों से 350 करोड़ रुपए से ज्यादा कैश बरामद होने के बाद इस बात की चर्चा शुरू हो गई है कि सीएम मामले में चुनाव आयोग से राजभवन आया लिफाफा कब खुलेगा। बता दें, राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने इस सवाल का जवाब दिया है। उन्होंने कहा है कि मैं आपसे बार बार कह रहा हूं कि जिन्होंने कुछ गलत किया है, जो दोषी पाए गए हैं, उन्हें परिणाम भुगतना होगा। हम एक साफ सुथरे सार्वजनिक जीवन की आशा कर रहे हैं, इसी दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं। मैं आपको एक बात बताऊंगा कि कुछ कठिनाइयां हैं, हमें उससे गुजरना होगा और हम उससे गुजरेंगे। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने पीएम मोदी द्वारा विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस युवाओं की आवाज योजना को लॉन्च किए जाने को लेकर राजभवन में आयोजित कार्यक्रम के बाद पूछे गए सवालों के जवाब में ये बातें कही है। धारा 370 पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला, झामुमो ने किया निर्णय का स्वागत। धारा 370 पर सुप्रीम कोर्ट के निर्णय पर प्रतिक्रिया सामने आ रही है। बीजेपी के साथ साथ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने भी धारा 370 पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत किया है। वहीं कांग्रेस ने जम्मू कश्मीर पर राजनीति न करने की बात कही है। बता दें, Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने सोमवार को सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अनुच्छेद 370 हटाने जाने के मामले में दिए गए फैसले का स्वागत किया।
सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय का स्वागत करते हुए Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय समिति सदस्य और प्रवक्ता मनोज पांडे ने कहा है कि उच्चतम न्यायालय ने जहां राष्ट्रपति द्वारा अनुच्छेद 370 को हटाए जाने को संवैधानिक करार दिया है, वहीं यह भी कहा है कि जम्मू कश्मीर में भारत का संविधान लागू होंगे। उच्चतम न्यायालय ने वहां चुनाव कराने की समय सीमा भी निर्धारित कर दी है। मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना को लेकर बस संचालकों ने मांगी लोन में रियायत। मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना के उद्घाटन के बाद भी देवघर जिले में अब तक एक भी बसों का संचालन शुरू नहीं हो सका है। इस योजना में तकनीकी अड़चनों का हवाला देकर बस संचालक रुचि नहीं दिखा रहे और न ही जिला परिवहन कार्यालय में आवेदन आ रहे हैं। इसे लेकर डीटीओ शैलेंद्र कुमार ने सोमवार को कार्यालय कक्ष में एलडीएम राजीव कुमार और बस एसोसिएशन के प्रतिनिधियों के साथ बैठक की। उन्होंने कहा कि ग्रामीण और सुदूर क्षेत्र में रह रहे लोगों को शहर से जोड़ने व आवागमन की बेहतर व्यवस्था करने के उद्देश्य से यह योजना शुरू की गई। निर्धारित रूटों पर बस संचालित करने वाले बस संचालकों को वाहन खरीदने पर सब्सिडी का प्रावधान, निःशुल्क परमिट और फिटनेस शुल्क में भी रियायत का प्रावधान है। वहीं प्रति किलोमीटर के हिसाब से डीजल पर भी अनुदान की व्यवस्था की गई है। इस योजना के तहत वित्तीय प्रोत्साहन के तहत मात्र एक रुपये के शुल्क में रोड टैक्स, परमिट शुल्क, वाहन निबंधन शुल्क देना होगा। हजारीबाग में ग्रामीणों ने स्कूल आने जाने वाले रास्ते को घेर कर लगा दी फसल। नौ प्राथमिक विद्यालय सिमर कुरहा के विद्यार्थियों के लिए आने जाने वाले रास्ते को कुछ ग्रामीणों ने जोत कर उसमें फसल लगा दी है। साथ ही तार से घेराबंदी भी कर दी गई है। रास्ता बंद होने से पिछले 20 दिनों से बच्चे स्कूल आना बंद कर दिए हैं। कुछ बच्चे खेत में चलकर स्कूल पहुंच रहे हैं, जो बच्चों के लिए परेशानी का सबब बन गया है। रास्ता बंद करने वालों द्वारा उस खेत से बच्चों को आने जाने पर मारने की भी धमकी दी जाती है। कुछ बच्चे इस धमकी को नज़रअंदाज कर स्कूल पहुंच रहे हैं। वहीं रास्ते पर कब्जा करने के दौरान विरोध करने वाले स्थानीय वार्ड सदस्य शकुनी देवी, उसके पति केदार यादव और बेटा के साथ मारपीट भी हो चुकी है। हर चार दिन में एक नाबालिग के साथ हो रही दुष्कर्म की घटनाएं। सीडब्ल्यूसी गढ़वा जिले में पोक्सो के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। 18 साल से ज़्यादा उम्र की महिलाओं के साथ दुष्कर्म के मामलों की तुलना में नाबालिगों के साथ दुष्कर्म की घटनाएं ज़्यादा हो रही है। यदि दर्ज मामलों के आंकड़े देखें तो गढ़वा जिले में प्रत्येक चार दिन में एक नाबालिग के साथ दुष्कर्म की घटना हो रही है। लेकिन यदि इस आंकड़े में 18 साल से ज़्यादा उम्र की महिलाओं के साथ होने वाले दुष्कर्म के मामले भी जोड़ दे तो प्रत्येक दो तीन दिन बाद एक महिला के साथ दुष्कर्म की घटना घट रही है। ये वैसे मामले हैं जो थाना या सीडब्ल्यूसी तक पहुंच रहे हैं।
सड़क सुरक्षा को लेकर लातेहार में वाहन चेकिंग अभियान तेज। एसपी अंजनी अंजन के निर्देश पर लातेहार के सभी थाना क्षेत्रों में सड़क सुरक्षा को लेकर विशेष वाहन चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। एसपी ने बताया है कि सड़क दुर्घटना को कम करने के लिए जिले भर में पुलिस ने वाहन चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। जिले में सड़क दुर्घटना से अब तक कई लोगों की मौत हो चुकी है। ऐसे में दोपहिया वाहन चालकों को हेलमेट पहनकर चलाने की सलाह दी जा रही है। उन्होंने बताया है कि यह अभियान लगातार चलाया जाएगा, जिससे जिले के लोगों में नियमित रूप से हेलमेट पहनने की आदत बन जाएगी। सीएम हेमंत 15 को आएंगे खूंटी, सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में देंगे तोहफा। आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत 15 दिसंबर को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन खूंटी आएंगे। खूंटी के स्थानीय कचहरी मैदान में आयोजित कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। कार्यक्रम को सफल बनाने के उद्देश्य से सोमवार को समाहरणालय सभागार में उपायुक्त लोकेश मिश्र की अध्यक्षता में बैठक हुई। बैठक में उपायुक्त ने कहा है कि मुख्यमंत्री के कार्यक्रम को लेकर सारी व्यवस्थाओं को दुरुस्त और सुदृढ़ किया जा रहा है। इसके लिए सभी विभाग अपनी अपनी तैयारियां पहले ही पूरी कर ले। सभी विभाग आपस में तालमेल बनाकर कार्य करें। उन्होंने अधिकारियों को कार्यक्रम को सफल बनाने का निर्देश दिया है। सीएम हेमंत ने आपके द्वार कार्यक्रम में केंद्र सरकार व बीजेपी पर साधा निशाना। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को बोकारो जिले के चास प्रखंड स्थित उत्क्रमित उच्च विद्यालय सोनाबाद में आयोजित कार्यक्रम में कहा है कि एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए केंद्र सरकार पर बकाया है। यदि हमारी राशि मिली होती तो हम दोगुनी पेंशन देते। आपकी योजना आपके सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम को संबोधित करते हुए सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि झारखंड में जब से हमारी सरकार वजूद में आई है, हम यहाँ के आदिवासी मूलवासी के हक अधिकार को संरक्षित करने के लिए प्रतिबद्धता के साथ कार्य कर रहे हैं। हमारी सरकार ने आदिवासी मूलवासी के हक अधिकार के लिए विधानसभा से 1932 आधारित नियोजन नीति पारित कराया, लेकिन जानबूझकर इसमें कानूनी अड़चन लगा दिया गया। 1932 आधारित नियोजन नीति पर जारी रहेगा प्रयास, सीएम हेमंत। सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि झारखंड में जब से हमारी सरकार वजूद में आई है, हम यहां के आदिवासी मूलवासी के हक अधिकार को संरक्षित करने के लिए प्रतिबद्धता के साथ कार्य कर रहे हैं। हमारी सरकार ने आदिवासी मूलवासी के हक अधिकार के लिए विधानसभा से 1932 आधारित नियोजन नीति पारित कराया, लेकिन जानबूझकर इसमें कानूनी अड़चन लगा दिया गया। परंतु 1932 आधारित नियोजन नीति के लिए हमारा प्रयास जारी रहेगा। मैंने 8 लाख बच्चियों को साइकिल योजना से जोड़ा है। बेटियों को पढ़ाने के लिए सरकार उसकी खर्च उठाएगी। चूँकि आने वाले समय में शिक्षित राज्य बनाना हमारी प्राथमिकताएं हैं। साठ हजार से अनुदान को बढ़ाकर 1 लाख किया जाएगा। इससे भी अधिक राशि उपलब्ध कराने के लिए सरकार गुरुजी क्रेडिट कार्ड दे रही है।
विधायक दशरथ गगाई ने मुख्यमंत्री आमंत्रण फुटबॉल प्रतियोगिता का किया उद्घाटन। Jharkhand के खेलकूद एवं युवा कार्य निदेशालय के सौजन्य से सरायकेला खरसावां जिला प्रशासन द्वारा आयोजित मुख्यमंत्री आमंत्रण फुटबॉल प्रतियोगिता का उद्घाटन करते हुए मुख्य अतिथि सह विधायक दशरथ गागराई ने कहा है कि सरायकेला खरसावां जिले का खेलकूद एवं कला के क्षेत्र में स्वर्णिम इतिहास रहा है। खेल प्रतिभाओं को तराशने के लिए सहाय खेल योजना, फोटो खेल योजना, मुख्यमंत्री आमंत्रण कप फुटबॉल जैसी कई योजनाएं सरकार द्वारा चलाई जा रही है। खरसावां के अर्जुना स्टेडियम में पुरुष वर्ग की प्रतियोगिता का उन्होंने उद्घाटन किया। उन्होंने खिलाड़ियों से बेहतर प्रदर्शन के लिए मेहनत करने की अपील की। मंगलवार को मुख्यमंत्री आमंत्रण फुटबॉल प्रतियोगिता के तहत जिले के नौ प्रखंडों की महिला वर्ग की प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी। ई सिगरेट के शिकार हो रहे स्कूली बच्चे। राजधानी के निजी स्कूलों के बच्चों में ई सिगरेट और ब्राउन शुगर का चलन तेजी से बढ़ रहा है। ऐसे कई मामले शहर के कई निजी स्कूलों और चौक चौराहों पर मिल जाएंगे। स्कूली बच्चों को ई सिगरेट के आसानी से उपलब्ध हो रहे हैं। पढ़ाई लिखाई में कमजोर बच्चों को शिकार बनाया जा रहा है। ब्राउन शुगर पिलाने के लिए किशोरों के ग्रुप को टारगेट किया जा रहा है। किसी विशेष अवसर पर इसकी शुरुआत पेडलर के आदमी कराते हैं। लत लगने पर इनका कारोबार शुरू हो जाता है। किशोरों के ग्रुप में एक या दो ही लड़कों को पता होता है कि ब्राउन शुगर कहाँ मिलेगा। फोन पर ऑर्डर करने पर डिलीवरी कर दी जाती है। पैसे ऑनलाइन भुगतान लिया जाता है। लत वाले युवाओं का कहना है कि उनको पता नहीं होता है कि कौन बेच रहा है। जब भी जरूरत होती है तो ग्रुप के किसी खास लड़कों को संपर्क किया जाता है। धीरज साहू के ठिकानों से मिले नोटों का भंडार मामला में Jharkhand सरकार को बर्खास्त करने की मांग। Jharkhand के कांग्रेस सांसद धीरज साहू के ठिकानों से मिले नोटों के अकूत भंडार का मामला सोमवार को संसद में गुजा। रांची के सांसद संजय सेठ ने लोकसभा में इस मुद्दे को उठाया। कांग्रेस पार्टी के राज्यसभा सांसद के ठिकानों से करीब साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए नकद मिलने के बाद उन्होंने Jharkhand सरकार को बर्खास्त करने की मांग की है। जैसे ही संजय सेठ ने यह सवाल उठाया, संसद में हंगामा हो गया। सत्ता पक्ष के सदस्यों ने राहुल गांधी और सोनिया गांधी से जवाब मांगना शुरू कर दिया। रांची के सांसद ने कहा है कि यह सिर्फ नकदी की बरामदगी का मामला नहीं है, यह राष्ट्र की सुरक्षा से भी जुड़ा है। इतना ही नहीं, भारतीय जनता पार्टी के नेता ने Jharkhand में प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारियों की सुरक्षा से जुड़े सवाल भी संसद में पूछे हैं। अमीषा पटेल पर अदालत ने लगाया एक हजार रुपये का जुर्माना। चेक बाउंस मामले में आरोपित अभिनेत्री अमीषा पटेल पर अदालत ने एक हजार रुपये का जुर्माना लगाया है। उनकी ओर से गवाह अजय कुमार का प्रतिपरीक्षण पूरा नहीं करने पर अदालत में आदेश पारित किया गया। बता दें कि फिल्म निर्माण को लेकर अमीषा पटेल ने रांची के रहने वाले अजय कुमार सिंह से दो करोड़ रुपए लिए थे। फिल्म नहीं बनाने पर जब पैसे की मांग की गई तो उनकी ओर से दो चेक दिए गए जो बाउंस करे गए।
उसके बाद उनके खिलाफ शिकायतवाद दर्ज कराया गया है। Jharkhand सरकार की अनोखी पहल, बच्चे पढ़ेंगे पोक्सो एक्ट का पाठ। सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे अब यौन अपराधों से बच्चों का संरक्षण अधिनियम 2012, जल एवं ऊर्जा संरक्षण, सड़क सुरक्षा, लैंगिक समानता जैसे प्रासंगिक विषयों को अपनी पाठ्य पुस्तकों में पढ़ेंगे। राज्य सरकार ने कक्षा एक से आठ के बच्चों को उपलब्ध कराने वाली पुस्तकों में कक्षा के अनुसार इस विषयों को पहली बार सम्मिलित किया है। Jharkhand में तृतीय श्रेणी के पदों पर नियुक्ति के लिए आयोजित होने वाली प्रतियोगिता परीक्षा में Jharkhand से अधिक प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए पहली पाठ्य पुस्तकों में Jharkhand से जुड़े टॉपिक पढ़ाए गए हैं। इससे बच्चे Jharkhand के भूगोल और इतिहास, खासकर Jharkhand आंदोलन तथा यहाँ की कला संस्कृति आदि को अच्छी तरह से जान सकेंगे। सम्मोहन के जाल में फंसाकर महिला से लूटे लाखों के गहने। राजधानी रांची में लूट का एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है। बच्चों को स्कूल छोड़ घर लौट रही एक महिला को दो अपराधियों ने तंत्र मंत्र से सम्मोहित कर लाखों के जेवर लूट लिए। महिला ने इस संबंध में रांची के बीट ओपी में मामला दर्ज कराया है। बता दें, रांची में हिप्नोटाइज कर एक महिला से लूट करने का मामला रिपोर्ट हुआ है। अपराधियों ने रांची के नेवरी स्थित डीपीएस ग्रेटर स्कूल के समीप एक महिला लूट की वारदात को अंजाम देकर उनसे नकदी समेत चार लाख रुपए के जेवर लूटकर फरार हो गए। इस संबंध में कोकर के बैंक कॉलोनी की रहने वाली महिला प्रियंका उपाध्यक्ष ने मेसरा ओपी में दो अज्ञात अपराधियों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई है। रांची में फायरिंग। राजधानी के सुखदेव नगर थाना क्षेत्र के लाह कोठी में एक युवक को अपराधियों ने गोली मारकर बुरी तरह से जख्मी कर दिया है। घायल युवक का नाम गोपाल श्रीवास्तव बताया जा रहा है। घायल युवक को इलाज के लिए रिम्स में भर्ती कराया गया है। गोली लगने के बाद भी घायल युवक अपराधियों से भिड़ गया। इसके बाद अपराधियों ने उस पर चाकू से भी वार किया और मौके से फरार हो गए। मिली जानकारी के अनुसार गोपाल नाम का युवक लाह कोठी स्थित एक दवा दुकान से दवाई खरीदकर जैसे ही वापस जाने को तैयार हुआ, उसी समय पहले से घात लगाए दो अपराधियों ने उस पर फायरिंग कर दी। गोली गोपाल के पेट में जा लगी और वह सड़क पर ही गिर पड़ा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमारे WhatsApp channel ग्रुप से जुड़ना ना भूले, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।